हेलो फ्रेंड्स, देखिए हम लोग PYQ सीरीज में अब इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेटिज्म शुरू कर रहे हैं। मैकेनिक्स का सारा कर लिया था हम लोगों ने, लास्ट क्लास जो था फ्लूइड डायनेमिक्स पे था, तो सारा टॉपिक का हम लोग प्रीवियस क्वेश्चन पेपर देख चुके हैं। ठीक है, 2005 से लेके अभी तक जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आए हैं मैकेनिक्स के ऊपर, सारा हमने टॉपिक वाइज कर लिया है ताकि आपको रिवाइज करने में आसानी हो। ठीक है, तो अब हम लोग दूसरा एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक शुरू कर रहे हैं, that is electricity and magnetism. तो इसमें भी सारा जो प्रीवियस या क्वेश्चन है मैंने चैप्टर वाइज कर दिया है, तेरह चैप्टर में डिवाइड कर दिया है। जैसे मैंने संवेदना का बुक लिखा है उसमें तो पूरा कोर्स को तेरह चैप्टर में डिवाइड किया है, वैसे ही यहाँ पे भी मैंने थर्टीन चैप्टर्स में डिवाइड कर दिया है। चैप्टर्स होंगे जैसे अभी electricity, electric field and potential का कर रहे हैं, नेक्स्ट जो वीडियो बनेगा वो गॉस लॉ ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का होगा, उसके बाद पोलराइजेशन ऑफ डाइइलेक्ट्रिक होगा, उसके बाद हमारा वर्क एनर्जी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स है, उसके बाद बाउंड्री वैल्यू प्रॉब्लम्स है, जो छठा चैप्टर है वो करंट इलेक्ट्रिसिटी होगा, सातवां मैग्नेटोस्टैटिक्स होगा, आठवां फैराडे लॉ, नौवां डीसी सर्किट, दसवां एसी सर्किट, ग्यारहवां मैक्सवेल इक्वेशन, बारहवां जो होगा ईएम वेव्स होगा, तेरहवां इंटरेक्शन ऑफ ईएम वेव्स होगा। ठीक है, तो ये थर्टीन टॉपिक्स में डिवाइड कर दिया है ताकि रिवाइज करने में ईजी हो। जो इवन नेक्स्ट ईयर का भी प्रिपरेशन कर रहा है वो भी इस वीडियो से बेनिफिटेड हो सकते हैं, क्योंकि ऐसे एक चैप्टर किया उसका प्रीवियस पेपर देख लिया, इस टाइप से कर सकते हैं वो लोग भी। ठीक है, तो let's begin with this. Time बहुत कम है, बारह तारीख को एग्जाम है, तो हम लोग को थोड़ा जल्दी जल्दी सारा वीडियो बनाना पड़ेगा और आपको भी जल्दी जल्दी पढ़ना होगा। ठीक है, so let's begin this topic electric field and potential. तो before that let me introduce myself. I am Vishal Devarsi and I have been teaching physics for last twenty years. और IIT JAM का तो मैं 2005 से ही पढ़ा रहा हूँ, जब से ये जैम का शुरू हुआ है, उसमें कोई जैम जानता भी नहीं था। ठीक है, तब से मैं पढ़ा रहा हूँ ये टॉप, मतलब IIT JAM के लिए। ठीक है, I have produced many toppers in physics as well as mathematics. ठीक है, तो let's move into the topic first. ठीक है, hmm, पहले एमसीक्यूज देखेंगे। ये पहला चैप्टर है इलेक्ट्रिक फील्ड एंड पोटेंशियल, मतलब ये एक प्री रिक्विजिट्स हैं, मतलब टेन प्लस टू के ही सारे हैं, तो ये सब आना चाहिए आपको अगर ग्रेजुएशन लेवल पे आप ईएमटी पढ़ना चाहते हैं तो। ये चैप्टर एक तरह से रिवीजन टाइप का चैप्टर है, जो टेन प्लस टू में पढ़े हैं उसी का क्वेश्चन इसमें रहेगा। ठीक है, ओके, तो एमसीक्यू में देखिए चार ऑप्शन रहता है और उसमें से एक करेक्ट होता है। ठीक है, एक करेक्ट होगा। तो let's see the MCQs first. देखिए ये 2005 में आया था, पहली बार जैम का एग्जाम कंडक्ट हुआ था 2005 में। उसके पहले आईआईटी जो था वो अपना अलग-अलग एमएससी का एग्ज़ाम कंडक्ट करता था, बच्चों को हर आईआईटी का अलग-अलग फॉर्म भरना पड़ता था, उसमें तो साथ ही आईआईटी थे। ठीक है, तो क्या बोल रहा है क्वेश्चन पढ़िए। टू पॉइंट चार्जेस, देखिए कुछ क्वेश्चन जो होते हैं उसमें न्यूमेरिकल्स नहीं होते, तो ऐसे क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से पढ़ना है, ध्यान से पढ़ने में ही क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो जल्दबाजी नहीं करना है, आराम से एक बार दो बार पढ़िए क्वेश्चन को, आपका आंसर मिल जाएगा अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो। देखो क्या बोल रहा है, टू पॉइंट चार्ज है Q one Q two, plus Q one plus Q two, मतलब ये दोनों पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, दोनों ही पॉजिटिव चार्ज है Q one Q two, are fixed with a finite distance d between them. It is desired to put a third charge Q3 in between these two charges on the line joining them so that charge Q3 is in equilibrium. This is possible only if Q3 is positive, possible only if Q is, Q3 is negative, possible irrespective of the sign of Q3, not possible at all. देखो यहाँ पे एक Q1 चार्ज है और थोड़ी दूरी पे you have Q2 charge, ठीक है, और बीच में कहीं, बीच में मतलब सेंटर मिड पॉइंट पे नहीं, कहीं मान लो एक चार्ज है आपका Q3। अब देखिए दोनों ही पॉजिटिव है, ठीक है, दोनों ही पॉजिटिव है, तो कहीं ना कहीं ऐसा पॉइंट जरूर लाई करेगा जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा। कोई ऐसा पॉइंट जरूर होगा जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा। अच्छा एक काम करें, अभी Q3 नहीं ड्रा करते हैं, ठीक है, इस लाइन पे निश्चित ही एक ऐसा पॉइंट एग्जिस्ट करेगा जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा, क्योंकि देखो Q1 की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड जो पॉइंट P पे है वो इस डायरेक्शन में है और Q2 की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इस डायरेक्शन में है। ये हो गया इलेक्ट्रिक फील्ड टू Q1 और ये हो गया इलेक्ट्रिक फील्ड टू Q2। अगर मान लो इस पॉइंट P का दूरी सपोज करो R है, तो ये दूरी क्या हो जाएगा, ये D माइनस आर हो जाएगा। तो आप एक चीज समझो, E1 क्या हो गया, E1 हो गया Q1 upon four pi epsilon naught R square towards right, और जो E2 हो गया वो हो जाएगा Q2 upon four pi epsilon naught left में। तो नेट फील्ड टुवर्ड्स राइट कितना होगा, ये हो जाएगा E equals to, so that comes out to be E1 upon minus ठीक है। अब आपको ऐसा एक आर का वैल्यू निश्चित तौर पे मिल जाएगा जहां पे ये फील्ड जीरो होगा। आपको एक ऐसा पॉइंट भी जरूर मिलेगा जहां पे ये जो है जीरो आ जाएगा, वो आपको यहां से मिल जाएगा Q one by R square और Q two by D minus R square. आपको यहां से एक ऐसा आर का वैल्यू मिलेगा जहां ये सेटिस्फाई हो जाएगा, ठीक है, और उस आर के वैल्यू पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा। यानी एक ऐसा पॉइंट जरूर मिलेगा जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो जाएगा, और जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा वहां पे आप चाहे पॉजिटिव चार्ज रखो या नेगेटिव चार्ज रखो, उस पर फोर्स नहीं लगेगा। बात समझ आ रहा है आपको? इन दोनों चार्ज के बीच में ऐसा एक पॉइंट आपको निश्चित मिल जाएगा जहां पे इन दोनों का फील्ड कैंसिल आउट करेगा और वहां पे रिजल्टेंट फील्ड जीरो होगा। अब जिस पॉइंट पे रिजल्टेंट फील्ड जीरो होगा उस पॉइंट पे आप कोई पॉजिटिव चार्ज रख दो या नेगेटिव चार्ज रख दो, दोनों ही केस में उस पर कोई फोर्स नहीं लगेगा, क्योंकि फोर्स जो होता है क्यू इंटू ई होता है। जब ई ही जीरो हो जाएगा तो क्यू का साइन से क्या मतलब है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि it is possible irrespective of the sign of Q3, irrespective of the sign of Q3. समझ में आ रहा है ये चीज आपको? ठीक है। तो ये 2005 में आया था, पहला बार एग्जाम हुआ था। उस समय 6 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव होता था और इक्कीस, सॉरी, हाँ, 21 मार्क्स का सब्जेक्टिव होता था। 15 क्वेश्चन होते थे ऑब्जेक्टिव के 90 नंबर के, और 210 नंबर के सब्जेक्टिव होते थे, 10 क्वेश्चन 21 मार्क्स का होता था। टोटल 300 मार्क का एग्जाम होता था उस टाइम, ठीक है। ओके, ये देखो, ये अच्छा क्वेश्चन है, इसमें आपको थोड़ा सा फार्मूला याद रहना चाहिए। क्या देखो क्या लिख रहा है, two dipoles P one and P two are placed at 0 0 0 and 1 0 0। दो डाइपोल्स है, उसको हमने प्लेस कर दिया है, ठीक है, एक P1 पे है, एक P, P1 P2, दो डाइपोल्स हैं। ड्रा कर लेते हैं थोड़ा coordinate system. This is X, Y and Z. अब एक डाइपोल 0 0 0 पे है P1, और दोनों ही जेड डायरेक्शन में पॉइंट कर रहा है।
ये एक डाइपोल है P1। दूसरा डाइपोल 100 पे है P2, 100 मान लो यहाँ है, ठीक है, ये कोऑर्डिनेट 100 है, ये ऑरिजिन है, दिख रहा है हम लोग को। अब क्या बोल रहा है, without changing the orientation of P2, P2 का ओरिएंटेशन को चेंज किए बगैर हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको मूव कर रहे हैं। कहाँ मूव करके ले आ रहे हैं, 0 2 0 पे। इसको मूव करके हम लोग यहाँ लेके जाते हैं, ठीक। The ratio of electrostatic potential energy of dipole before moving to that of after moving. देखो इसका आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी का फार्मूला पता होना चाहिए। डाइपोल, दो डाइपोल का बीच में डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन एनर्जी क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए। देखो डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन एनर्जी जो होगा U will be equal to minus P two dot E one, मतलब P2 के पोजीशन पे P1 की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, P2 के पोजीशन पे P1 की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा उसको हम लोग E1 बोल रहे हैं। तो minus P two, minus P dot E बोलते हो ना, माइनस पी डॉट ई, तो P2 के जगह पे P1 की वजह से जो देखो P2 क्या कर रहा है, P2 is interacting with the field produced by P1 and P1 is interacting with the field produced by P2, ठीक है। तो आप एक काम करो, P1 की वजह से फील्ड निकालो P2 के जगह पे और उसके साथ P2 के साथ डॉट प्रोडक्ट ले लो विथ माइनस साइन, या फिर P2 की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड P1 पे निकाल लो, आप P1 के साथ डॉट प्रोडक्ट ले लो विथ माइनस साइन। तो हमने क्या किया है, P2 और P2 dot E1, E1 is electric field to P1 at the position of P2 with minus sign, ऐसे कर दिया है हमने, ठीक है। अब इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, <clears throat> electric field to P1 is, this is equal to 1 upon 4 pi epsilon naught 3p dot r upon R5। ये कहाँ से आता है, ये आपके लिए होमवर्क है करना, ठीक है। और नहीं हो तो कमेंट में लिख के बताना कि कैसे आया, नहीं समझ में आ रहा है। ये इलेक्ट्रिक फील्ड होता है किसी भी, कोई भी आपको डाइपोल दिया हुआ है, P मान लो डाइपोल है और किसी भी पॉइंट पे निकालना है आर वेक्टर मान लो ये है, तो इस पॉइंट पे आपको इलेक्ट्रिक फील्ड जो होता है वो ये होता है, this is the electric field. अब इन जनरल लिखना है तो ई वन मत लिखो, ई लिखो वेक्टर फॉर्म में, ठीक है। एक तो तरीका है कि आप पोटेंशियल निकालते हैं और पोटेंशियल निकाल के और उसका, अम, एक ऐसे होता है ना, एक तो ये करते हो आप P cos theta upon four pi epsilon naught R, और एक इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल लेते हो अलग अलग, ठीक है। एक तो ये तरीका है, ठीक है, और ई आर ई थीटा निकालते हो, लेकिन ये कंबाइंड है, ई आर ई थीटा के फॉर्म में नहीं है, कॉम्पोनेंट फॉर्म में नहीं है, वो रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड है। इनफैक्ट यहाँ से भी ई आर और ई थीटा निकल सकता है। तो ये होमवर्क है, इसमें नहीं करेंगे, ठीक है। ये हम लोग थ्योरी में, अ, पढ़ते हैं, जब हम लोग पूरा क्लास लेते हैं तो उसमें पढ़ाते हैं, ठीक है। बाकी अभी के लिए आप इसको होमवर्क मानो, इसका वीडियो देखो अभी तक नहीं बनाए हैं हम इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेटिज्म का, बनाएँगे तो ये बहुत अच्छे से डिस्कस भी करेंगे, ठीक है, ओके। तो, उम, या फिर जो वीडियो बाद में इसको देख रहे होंगे वो तब तक बन चुका होगा, ठीक है। तो अभी एट प्रेजेंट नहीं बना, जब ये वीडियो बना रहे हैं तो हमने ये चीज़ अभी नहीं पढ़ाया है, ठीक है, ओके। तो ये फार्मूला याद भी कर लीजिए आप, ऐसे भी डायरेक्टली भी पूछ सकता है एग्जाम में, डायरेक्टली भी पूछ सकता है electric field due to any, uh, uh, dipole at point, uh, given by position vector r vector is given by this. तो ये ऐसे भी याद होना चाहिए। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पी टू डॉट प्रोडक्ट है तो ये सब वेक्टर फॉर्म में लिखो, ठीक है। ये हो जाएगा वन अपॉन, फाइनली भी, अ, ऐसे लिख सकते थे हम लोग, फाइनल एक्सप्रेशन में हमको ध्यान था, थ्री पी वन की वजह से निकालना है यहाँ पे। आर वेक्टर क्या है, I is a vector from P one to P two, I is a vector from P one to P two. तो ये हो जाएगा आपका finally one upon four pi epsilon naught P one dot P two upon R cube minus thrice of P one dot R P two dot R upon R, ठीक है। ये फार्मूला है डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन एनर्जी का, this is formula of dipole dipole interaction energy. अब निकाल लो, बिफोर मूविंग पी टू क्या होगा, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन, ये आपका आर वेक्टर हो जाएगा, तो आर वेक्टर देखिए P1 के भी परपेंडिकुलर है P2 के भी परपेंडिकुलर है, तो आपका यू आई क्या हो जाएगा, it will simply one upon four pi epsilon naught. अच्छा P1 P2 दोनों ही सेम डायरेक्शन में है, तो P1 dot P2 is simply P1 P2, cos zero is one. और डिस्टेंस क्या है, distance is one. Second term zero हो जाएगा, why, because P one dot R is also zero and P two dot R is also zero, ठीक है। अच्छा यू एफ क्या हो जाएगा, यू एफ में आर वेक्टर ये हो जाएगा, यहाँ भी R vector P one P two के परपेंडिकुलर है, तो सेकेंड टर्म यहाँ भी जीरो हो जाएगा, बट यहाँ पे डिस्टेंस जो है पी वन पी टू का ओरिएंटेशन वो नहीं चेंज किए हैं, ठीक है। अब क्या पूछा है, ratio of electrostatic potential energy of dipoles after moving to that of before moving, तो आपसे पूछा है U F upon U I, ये हो जाएगा वन बाई एट, ठीक है, डी आंसर हो जाएगा। तो या तो आप ये याद रखो एक्सप्रेशन, ठीक है, या डायरेक्टली चाहो तो ये भी याद कर सकते हो, आपका याद करने का क्षमता पे है क्या याद है। और देखो बहुत कम चीज़ हम याद करने के लिए बोलते हैं, लेकिन जो बोल रहे हैं उसको याद कर लेना है, ठीक है। ये आपका ऐसे आ जाएगा, ठीक है। ये आपका 2006 में आया है, ये 2006 में आया क्वेश्चन, ठीक है। उस समय के लिए अच्छा क्वेश्चन था ये, इवन अभी भी बहुत कम लोगों को ये एक्सप्रेशन का आइडिया होगा, ठीक है। आइडिया है तो अच्छा बात है। ये भी देखो क्वेश्चन 2006 में आया, मतलब डाइपोल से क्वेश्चन देखो 6 में दो दो क्वेश्चन आया है। डाइपोल इज इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है, डाइपोल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। देखो क्या लिखा है, a small magnetic dipole is kept at the origin in XY plane. One wire L1 is located at z equal to minus a in XZ plane. Z equal to minus a पे है, ठीक है, in X Z, with the current I flowing in positive. अच्छा ये तो क्वेश्चन लेकिन यार इसमें नहीं होना चाहिए, electricity, electric field and potential में। ये क्वेश्चन जो है ये मैग्नेटोस्टैटिक्स का है, तो चलो इसको मैग्नेटोस्टैटिक्स में शिफ्ट कर देंगे, ठीक है, यहाँ नहीं करते हैं, इसको मैग्नेटोस्टैटिक्स में किया जाएगा। ये गलती से आ गया है यहाँ पे, इसको रहने दो। ये क्वेश्चन देखो, ये 2011 में आया है। Equipotential surfaces corresponding to a particular charge distribution are given by this. Electric field at origin is, आपको इक्विपोटेंशियल सरफेस दे दिया है VI, VI is 4x square ये वी आई के बराबर है और वी आई कांस्टेंट है। अब एक चीज समझो, जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है this is minus of del V I, minus of del V, del V करो, ठीक है। तो माइनस ऑफ डेल वी करेंगे तो क्या आएगा बताओ, minus of del V will be eight x i cap. अब एट ऑरिजिन अगर करना है, एक्स वाई जेड दोनों तीनों ही जीरो होता है एट ऑरिजिन, तो ये हो जाएगा क्या, प्लस फोर जे कैप, ठीक है। आपका आंसर क्या आ रहा है, एट ऑरिजिन आपका सारा ही जीरो हो जाएगा ना जी, x equal to zero, y equal to zero, z equal to zero, सब पुट कर दो वैल्यू, तो आपका ये आंसर आ रहा है। This is the electric field, this is the electric field. Simple question है, फार्मूला पे खाली बैठाना है, ठीक है। ये देखो क्या बोल रहा है, a segment of circular wire of radius r extending from theta equal to 0 to theta equal to pi by 2 carries a constant linear charge density lambda, ठीक है। The electric field at origin is, very simple question. हम लोग एक काम करते हैं कि एक एलिमेंट ले लिया जाए इसका, ठीक है, एक एलिमेंट ले लेते हैं थीटा एंगल पे और ये आर डी थीटा एलिमेंट ले लेते हैं, इसको डी एस बोल दो, ठीक है। अब इस एलिमेंट पे ये देखो खींच दिए हैं थोड़ा सा पीडीएफ को ना, तो ये थोड़ा सर्किल से इलिप्स टाइप का दिख गया, लेकिन है सर्किल, ठीक है। खींचना जरूरी है क्योंकि आपको फिर नहीं दिखेगा, बड़ा दिखेगा ना ऐसे तो क्लियर समझ में आएगा। मतलब ये फोटो कुछ ऐसा था, हम्म, ये कुछ ऐसा था, ठीक है, ऐसा हमने इसको ऐसे बड़ा कर दिया, देखो ये गायब हो गया, ठीक है। इसको फिर से लिखते हैं, फिर मिसप्लेस हो गया। ओके, देखो अब हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग को पूरा जो क्वाड्रेंट ऑफ सर्कुलर लूप है उसकी वजह से फील्ड ओ पे निकालना है, ठीक है। अब क्या है कि अलग-अलग पोजीशन पे जो चार्जेज है उसके फील्ड ओ पे मैग्नीट्यूड वाइज तो सेम रहेगा, लेकिन डायरेक्शन सबका अलग-अलग रहेगा। तो एक काम करते हैं हम लोग, इस सर्कुलर वायर का एक एलिमेंट ले लेते हैं, इस सर्कुलर वायर का एक एलिमेंट ले लेते हैं। एलिमेंट क्या है, ये थीटा है, ये डी थीटा हो जाएगा, ये एलिमेंट जो है इसका जो लेंथ होगा that will be R d theta. और इस एलिमेंट पे चार्ज क्या बनेगा, विच इज दिस। और इस एलिमेंट की वजह से फील्ड क्या होगा, ये element ds is so small that it is regarded as point charge. dq ds इतना छोटा है, इनफाइनाइटेसिमली स्मॉल होता है कि I can regard dq as the point charge. तो इस dq की वजह से फील्ड क्या होगा, dE। dE is going to be what, dq upon this. इसको लैम्डा ऐसे लिख देंगे, लैम्डा आर डी थीटा, है ना, तो ये हो जाएगा लैम्डा डी थीटा, ठीक, ये मैग्नीट्यूड हो गया। अगर इसको हम वेक्टर के फॉर्म में लिखें, ये थीटा है तो ये थीटा हो जाएगा। अगर इसको वेक्टर फॉर्म में लिखोगे तो ये आ जाएगा DE vector will be equal to, अब इसके दो कंपोनेंट बन रहे हैं ना, DE cos theta, DE sin theta, दोनों ही एक नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में, नेगेटिव वाई डायरेक्शन में है। आपका एक तो बन रहा है डीई कॉस थीटा, ये किधर है, ये नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में है। आ एक, एक कंपोनेंट क्या है, डीई साइन थीटा, ये आपका नेगेटिव वाई डायरेक्शन में है। Negative y direction unit vector minus j cap हो गया, negative x direction unit vector minus i cap हो गया। तो ये हो जाएगा lambda cos theta d theta upon four pi epsilon naught r minus i cap, और ये हो गया lambda sine theta d theta minus j cap. अब अगर इंटीग्रेट कर दोगे तो क्या हो जाएगा, it will be integrated component wise, lambda upon 4 pi epsilon naught cos theta d theta minus i cap, और यहाँ हो जाएगा lambda upon 4 pi epsilon naught r sin theta d theta और माइनस जे कैप। अब थीटा का लिमिट क्या होगा, देखो जहाँ से हम लोग ये थीटा मेजर करते हैं, जिस लाइन के रेफरेंस में, जिससे जहाँ से हम लोग थीटा, जो थीटा का जो रेफरेंस लाइन है उसको हम लोग थीटा इक्वल टू जीरो लेते हैं। हम लोग यहाँ से मेजर, इसके रेस्पेक्ट में मेजर कर रहे हो ना, तो जिस लाइन के रेस्पेक्ट में थीटा मेजर करोगे वो हो जाएगा थीटा इक्वल टू जीरो। और ये कहाँ तक जा रहा है, थीटा इक्वल टू जीरो से लेके ये y axis theta equal to पाई बाई टू हो जाएगा। तो आपका लिमिट हो जाएगा, क्योंकि पूरा रिंग कवर करना है ना आपको, ये तो रिंग के ऊपर इंटीग्रेट होगा ना, रिंग की वजह से निकाल रहे हैं तो रिंग के ऊपर इंटीग्रेट होगा। तो रिंग स्टार्ट हो रहा है थीटा इक्वल टू जीरो पे और एंड हो रहा है theta equal to pi by two पे। तो ये हो जाएगा lambda upon four pi epsilon naught cos theta का इंटीग्रल क्या होगा, साइन थीटा, कॉस थीटा का इंटीग्रल साइन थीटा हो जाएगा। तो साइन थीटा पे लिमिट पुट करोगे तो क्या आएगा, वन आ जाएगा, ठीक है, ये माइनस आई कैप हो गया। अच्छा, साइन थीटा का लिमिट क्या होगा, minus cos theta, sine theta का लिमिट हो जाएगा minus cos theta, minus cos theta पे लिमिट पुट करोगे तो ये भी आपका वन दे देगा। ठीक, क्या आंसर आ रहा है बताओ, ये आ रहा है ए, ए आंसर आ रहा है। ये एक्स कैप मतलब आई कैप, वाई कैप मतलब जे कैप, आईआईटी वाला ऐसे लिखता है, ठीक है, इसी को हमने आई कैप लिखा है और ये जे कैप लिखा है, ठीक। इस तरह से कर लेंगे, कोई ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल नहीं है, इंटीग्रेशन है सिंपली। ये 2012 में क्वेश्चन आया था, ये क्वेश्चन 2012 में आया था, ठीक है। आगे चलें, हम्म, ये देखो क्या बोल रहा है, ये 2016 का क्वेश्चन है। For an infinitely long wire with uniform line density lambda along z axis, the electric field at point A comma B comma 0 away from the origin is, अच्छा z axis के along आपका इनफाइनाइट लाइन चार्ज है और आपको निकालना है, ये z axis हो गया और ये आपका सपोज करो x y और z, ठीक है, ये एक्स वाई प्लेन ड्रा कर दिया है, यहाँ पे ये लाइन चार्ज है, यहाँ पे आपका चार्ज है, मान लो पॉजिटिव है सपोज करो, बाय डिफॉल्ट हम लोग पॉजिटिव लेकर सवाल कर सकते हो, ठीक है। कहाँ पे निकालना है, हम लोग को निकालना है ए कॉमा बी कॉमा जीरो, ये यहाँ पे होगा कोई पॉइंट, ठीक है। अब यहाँ पे फील्ड क्या होगा, आप देखो लाइन चार्ज की वजह से आपको फील्ड पता है ना क्या होता है, लाइन चार्ज की वजह से किसी भी आर डिस्टेंस पे जो फील्ड होता है पॉइंट पी पे, वो होता है लैम्डा अपॉन ये फील्ड होता है, और डायरेक्शन भी यही होता है। जैसे कोई चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है ना लाइन चार्ज पे, इसको गॉस लॉ से भी निकाल सकते हो और ऐसे इंटीग्रेट करके भी निकाल सकते हो, और डायरेक्शन रेडियली आउटवर्ड ले लेंगे अगर पॉजिटिव चार्ज है तो। तो इसको हम अप्लाई कर लेंगे, यहाँ पे अप्लाई कर लेंगे तो क्या आएगा आपका फील्ड जो आएगा यहाँ से ये आर हो जाएगा हमारा, और फील्ड का डायरेक्शन यही हो जाएगा।
तो आर का वैल्यू क्या हो जाएगा? R is basically under root A square plus B square. और ई का डायरेक्शन किधर है? इलेक्ट्रिक फील्ड जो है, ये अगर मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन यूनिट वेक्टर लिखते हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन यूनिट वेक्टर क्या हो जाएगा? चलिए A I plus B J upon ये आ जाएगा। तो यही वैल्यू पुट कर दो तुम, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा? Lambda upon two pi epsilon naught R, और आर क्या है? ये है। और यूनिट वेक्टर क्या है जी? वेक्टर फॉर्म में लिखोगे तो यूनिट वेक्टर लिखना पड़ेगा ना। इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन यूनिट वेक्टर आपका ये हो जाएगा। तो किसी वेक्टर को हम लोग उसका मैग्नीट्यूड और उसके डायरेक्शन यूनिट वेक्टर के फॉर्म में लिख सकते हैं। ये मैग्नीट्यूड हो गया और यूनिट वेक्टर आपका ये हो जाएगा, ये यूनिट वेक्टर है और ये मैग्नीट्यूड है, ठीक है। तो क्या आंसर आ रहा है बताओ, कौन सा मैच कर रहा है? ये मैच कर रहा है, ये तो स्क्वायर रूट स्क्वायर रूट मतलब A square B square under root दो बार है तो ऐसे आ जाएगा ना, तो बी आंसर हो जाएगा इसका, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। ये डायग्राम बना दिया है आपको क्लैरिटी के लिए, ठीक है। जिस पॉइंट पे निकालना है वहाँ से हम लोग एक लाइन चाहे से एक परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे, वो आर हो जाएगा हमारा, और उसी डायरेक्शन में ई आर के ई आर जो है वो ये आ जा रहा है, ठीक है, ठीक है। I don't think there is any problem in this. देखो क्या है, 2020 में क्वेश्चन आया है। Two stationary point particles with equal and opposite charge are at some distance from each other. The point having zero electric potential is. Very very simple question. एक दो स्टेशनरी चार्ज है, इक्वल एंड ऑपोजिट है, एक आपका प्लस क्यू है और एक आपका माइनस क्यू है, एक आपका प्लस क्यू है, एक आपका माइनस क्यू है। तो आप देखो एक चीज समझो कि प्लस क्यू माइनस क्यू है तो ये जो बीच का प्लेन होगा, ये लाइन नहीं है प्लेन है, ठीक है, इसको आप प्लेन मान के चलो, ये जो बीच का प्लेन होगा इसके किसी भी पॉइंट पे जो क्यू और माइनस क्यू से दूरी होगा वो सेम होगा। मतलब समझ लो, ये आपका मान लो प्लेन है और यहाँ पे प्लस क्यू है और यहाँ पे माइनस क्यू है, ठीक है। अब ये प्लेन है आपका, तो किसी भी पॉइंट पे जो Q और माइनस क्यू से दूरी होगा वो सेम ही होगा ना। प्लेन के किसी भी पॉइंट पे मिड पॉइंट से बीच में, मतलब Q और माइनस क्यू के बीच का जो पॉइंट है ना, उससे हम लोग बीच का लाइन है, मतलब समझ रहे हो ना, थ्री डी थोड़ा सा ड्रा करना मुश्किल होता है। ये माइनस क्यू है, क्यू और माइनस क्यू है, ठीक है। तो अगर इसे ये मिड पॉइंट हो गया, मिड पॉइंट वाला लाइन हो गया, तो इसी लाइन को प्रोड्यूस कर दो और एक प्लेन ड्रा कर दो। ये जो मिड पॉइंट पे जो इनके जो दूरी जो है डी, तो ये डी बाई टू है, D by two, D by two. तो बिल्कुल मिड पॉइंट से एक लाइन ड्रा कर दिया, इस लाइन को हम लोग प्रोड्यूस कर दिया परपेंडिकुलर, आगे भी और पीछे भी। तो ये जो प्लेन बनेगा, इस प्लेन पे क्यू से दूरी और माइनस क्यू से दूरी सेम रहेगा, ठीक है। तो उस केस में आपका ये दूरी सेम रहेगा, उस केस में आपका प्लस क्यू की वजह से पोटेंशियल क्या आ जाएगा, Q upon four pi epsilon naught R square. अब माइनस क्यू की वजह से पोटेंशियल क्या आ जाएगा, minus Q upon four pi epsilon naught R square, ठीक है। और दोनों का पोटेंशियल जोड़ेंगे तो नेट पोटेंशियल आ जाएगा, ये आ जाएगा जीरो, यानी इस प्लेन के किसी भी पॉइंट पे पोटेंशियल जीरो रहेगा। तो the point having zero potential lie on what, इस plane. The set of point where the potential is zero forms a plane, वो प्लेन फॉर्म करेगा, ठीक है, वो प्लेन फॉर्म करेगा। Locus of all the point where potential is zero is plane basically. वही चीज यहाँ लिख रहा है, points having zero potential lie on a plane. I don't think any problem, ठीक है। ये प्लेन समझ पा रहे हैं, वहां पे थोड़ा ज्यादा क्लियर है। ये देखो क्या बोल रहा है, ये 2021 में आया है, मतलब लास्ट टू लास्ट ईयर आया है। क्या बोल रहा है question, total charge content within a cube in which the electric field is given by this is what. Gauss law of electrostatics का क्वेश्चन है, इसको नेक्स्ट चैप्टर में किया जाएगा, ठीक है। गॉस लॉ ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स अलग से हम लोग पढ़ेंगे तो उसको उस चैप्टर में करेंगे, नेक्स्ट चैप्टर में। ये देखो, ये 2021 में भी आया है, तो करते हैं। क्या लिख रहा है, Four charges are placed very close to each other as shown. The separation between two charges on the y-axis is A. The separation between two charges on the x-axis is also A. ठीक है। The leading order non-vanishing form of electrostatic potential at point P is given by. देखिए एक चीज समझिए, यहाँ पे दो डाइपोल दिया हुआ है आपको, एक डाइपोल ये है, इसको P1 बोल देते हैं, minus Q to plus Q direction होता है, और एक डाइपोल आपका ये है, इसको हम लोग P2 बोल दिया जाए। अब एक फार्मूला समझो, ये माइनस क्यू है और ये प्लस क्यू है, और इनके बीच का दूरी सपोज करो डी है। तो सेंटर से अगर कोई भी आर ड्रा करते हैं और हम बोलते हैं कि पॉइंट पी पे क्या पोटेंशियल होगा, तो दोनों, दोनों का मिड पॉइंट को हम लोग ऑरिजिन ले लेते हैं, दोनों का मिड पॉइंट को ऑरिजिन ले लेते हैं और इसको हम लोग ऑरिजिन लेते हैं। अब माइनस क्यू से प्लस क्यू जो पी का डायरेक्शन है, इसको हम लोग इनिशियल लाइन लेते हैं। इनिशियल लाइन वो लाइन होता है जहाँ से हम लोग थीटा को मेजर करते हैं, ठीक है। ये थीटा को जीरो वाला लाइन होता है। तो जो पोटेंशियल यहाँ होता है वो होता है P cos theta upon four pi epsilon naught R square, where theta is measured from the initial line. Initial line क्या है? Line containing minus Q and plus Q. और इसका डायरेक्शन क्या होता है? माइनस क्यू से प्लस क्यू होता है, ठीक है। तो इसको यूज करेंगे हम लोग, इस फार्मूले को यूज करेंगे हम लोग, ठीक है। यहाँ देखिए P1 की वजह से पोटेंशियल क्या होगा, P1 की वजह से पोटेंशियल, ये आपका डायरेक्शन है, तो ये एंगल थीटा क्या होगा यहाँ पे, ये हो जाएगा। ये थीटा कितना है, नब्बे माइनस साठ, तीस डिग्री। तो P1 की वजह से पोटेंशियल निकाल लो, V1 that will be equal to P cos thirty degree upon four pi epsilon naught R square, ठीक। ये हो गया पोटेंशियल। अब P कितना है जी, Q, Q into ये लिखते हो ना, माइनस क्यू प्लस क्यू, तो Q into D, ठीक है, Q into D, तो हो गया Q into A upon, और ये हो जाएगा root three by two. V two क्या है, we to में आपका, आ, ये पी टू की वजह से निकाल लिया हमने, सॉरी ये पी टू की वजह से निकाला, तो इसको we to बोलो। अब पी वन की वजह से निकालिए, अब पी वन ये आपका minus Q to plus Q direction है, तो थीटा कहाँ से मेजर होगा, ये थीटा हो जाएगा। आप हमेशा ध्यान दो, माइनस क्यू से प्लस क्यू का डायरेक्शन होता है पी वन का, ये थीटा जो एंगल होता है that is angle between P and R, ठीक है। तो पी का डायरेक्शन माइनस क्यू से प्लस क्यू होता है, ये डायरेक्शन होता है, ये पॉजिटिव डायरेक्शन, और यहाँ से हम लोग थीटा मेजर करते हैं। तो यहाँ पे जो, अ, पी वन का डायरेक्शन है, ये डायरेक्शन है पी वन का, तो इसके रेस्पेक्ट में मेजर करोगे थीटा, तो थीटा यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी माइनस साठ, एक सौ बीस डिग्री, ये हो जाएगा पी कॉस एक सौ बीस डिग्री, और कॉस एक सौ बीस क्या है, minus sine thirty, P is Q A, वन बाई टू, ठीक है। समझ में आ रहा है आपको? डायरेक्शन इंपॉर्टेंट है, माइनस से प्लस का जो डायरेक्शन होता है, ये P का डायरेक्शन होता है, ये R हो गया, तो दोनों के टेल्स ज्वाइन करोगे ना, ये टेल हो गया P और ये R, P और ये R, ये एंगल थीटा होता है। तो यहाँ पे जो P है वो नेगेटिव एक्स एक्सिस में है, तो यहाँ से मेजर करोगे तो 20 डिग्री, तो क्या आएगा बताओ? पोटेंशियल, नेट पोटेंशियल क्या हो जाएगा? So that will be Q A upon R root three by two, ठीक है, रूट थ्री माइनस वन ये बैठ रहा, ए आ जाएगा, ठीक है, A will be the correct answer. I hope it is clear. 2021 में आया था। ओके, एमसीक्यू ओवर हो गया, ठीक है, MCQ is over. Now we will be doing MSQ. MSQ में आपका जो है, um, मोर देन वन करेक्ट होता है, चार ऑप्शन दिए रहेंगे और उसमें से हो सकता है सारा सही हो, दो सही हो, तीन सही हो, ठीक है, एक भी सही हो सकता है। तो एमएसक्यू वाला क्वेश्चन 31 टू 40, 10 क्वेश्चन एमएसक्यू टाइप का आता है, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है। देखो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, for a an electric dipole with moment P equals to P naught E Z, dipole moment है वो जेड डायरेक्शन में है, ठीक, P naught is, uh, constant of appropriate dimension, ठीक है, मैग्नीट्यूड पी नॉट है, इलेक्ट्रिक डाइपोल, डाइपोल मोमेंट P naught है, ठीक है, डाइपोल मोमेंट का उसका डायरेक्शन पॉजिटिव जेड डायरेक्शन है, पोटेंशियल फॉल्स है वन बाई आर स्क्वायर, ठीक है, ये देखो, अ, करते हैं इसको, अ, ये मान लो डाइपोल है, ठीक है, और किसी भी पॉइंट पे ये थीटा हो जाएगा डाइपोल का डायरेक्शन, और ये आर हो गया, तो किसी पॉइंट पी पे जो पोटेंशियल आएगा that will be P cos theta upon, where r is distance of, uh, the point P from the dipole, center of the dipole, center of dipole को origin लेता है, and theta is the angle which r makes with the positive z axis, positive z axis के डायरेक्शन में ही P का डायरेक्शन है, तो थीटा एंगल यूजुअली डाइपोल और, uh, r vector के बीच में होता है, तो डाइपोल का डायरेक्शन पॉजिटिव z डायरेक्शन में है, तो पॉजिटिव z एक्सिस से जो एंगल r बनाएगा वही थीटा हो जाएगा। तो ये तो सही लग रहा है हमको, ये तो ठीक है, वन बाई आर स्क्वायर पे डिपेंड करता ही है, वन बाई आर स्क्वायर पे। Spherical surface surrounding the origin is equipotential surface, नहीं, स्फेरिकल सरफेस सराउंडिंग, जो स्फेरिकल सरफेस ड्रा करेंगे आप, मान लो एक स्फेरिकल सरफेस से ड्रा कर दिया आपने, तो आर तो कांस्टेंट रहेगा लेकिन थीटा बदलता रहेगा, और थीटा बदलता रहेगा तो पोटेंशियल थीटा पे भी डिपेंड करता है, तो ये इक्विपोटेंशियल सरफेस नहीं रहेगा, ठीक है। स्फेरिकल सरफेस पे आर तो फ्रीज हो जाएगा लेकिन थीटा चेंज करता रहेगा, थीटा चेंज करता रहेगा तो पोटेंशियल भी चेंज करता रहेगा, पोटेंशियल थीटा पे भी डिपेंड करता है। Electric flux through a spherical surface enclosing the origin is zero, yes, क्योंकि देखो माइनस क्यू भी उसके अंदर आ जाएगा, प्लस क्यू भी उसके अंदर आ जाएगा, तो charge enclose will be zero, charge enclose will be zero, तो फ्लक्स विल बी जीरो, ठीक है। ये radial component of E is zero on X Y plane. देखो एक चीज समझो, ई जो होता है, E is basically minus of del V which is, which is equal to E R and minus one by R E theta. तो ये आपका ई आर है, रेडियल कंपोनेंट। तो रेडियल कंपोनेंट देखो क्या होता है, minus d V by d R, so this will be what, two P cos theta. अब एक्स वाई प्लेन पे देखो क्या होगा, एक्स वाई प्लेन पे ये जो थीटा होगा, एक्स वाई प्लेन पे ये जो थीटा है ये आपका 90 डिग्री हो जाएगा। फिर एक्स वाई प्लेन जो है जेड एक्सिस से 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। एक्स वाई प्लेन में कोई भी पॉइंट लेंगे, उस पॉइंट से जो आ, उस पॉइंट, कोई भी पॉइंट एक्स वाई प्लेन में लोगे और जो आर वेक्टर ड्रा करोगे तो ये आर वेक्टर जेड से 90 डिग्री एंगल बनाएगा, और जो यहाँ 90 पुट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये आपका सही है। तो correct answer is A C D, A C D is the correct answer. Okay, A C D is correct answer. अच्छा, ये क्वेश्चन देखो 2017 में आया है, ठीक है। क्या बोल रहा है, for a point dipole moment P equals to P Z, ये भी जेड डायरेक्शन में जो है, अ, ओरिएंटेड है, ठीक है। क्या बोल रहा है, electric field zero B zero is zero. अच्छा, work done moving a charge Q from zero B zero to zero zero B is this, सब निकालना पड़ेगा। जीरो बी जीरो क्या हो गया, this is the point on X Y plane, this is the point on X Y plane, ठीक है। तो अभी हम लोग पढ़े कि एक्स वाई प्लेन पे अगर डाइपोल ओरिएंटेड है पॉजिटिव जेड डायरेक्शन में तो एक्स वाई प्लेन पे जो आपका फील्ड होगा वो जीरो हो जाएगा, तो ये तो सही है।
और क्या बोल रहे हैं? The work done moving a charge Q from zero B zero to zero zero B is. अच्छा ठीक है, निकालिए इसको। V आपको पता है, V is P cos theta upon four pi epsilon naught R square. तो जीरो बी जीरो क्या हो गया, ये हो गया आपका, आ, पिछला मैं डायग्राम ड्रा किए थे, चलो फिर से कर लेते हैं। एक्स वाई जेड, ये आपका पी है जो कि जेड डायरेक्शन में ओरिएंटेड है, पॉजिटिव जेड डायरेक्शन में। अब जीरो बी जीरो क्या हो जाएगा, zero B zero is, zero B zero is this point, ठीक, and zero zero B is this. तो पोटेंशियल यहाँ क्या होगा, ये आर हो गया, ये 90 डिग्री एंगल बना रहा है, तो यहाँ तो पोटेंशियल जीरो हो जाएगा क्योंकि ये आर वेक्टर जो है पी से 90 डिग्री एंगल बना रहा है, तो कॉस 90 इज जीरो। और यहाँ पे पोटेंशियल क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो पोटेंशियल हो जाएगा that will be P cos zero, P और आर दोनों के बीच में जीरो एंगल है, तो P upon four pi epsilon naught B square हो जाएगा। So this is V one and this is V two. तो work done moving the charge from zero B zero to zero zero B, ये वी टू हो गया, यहाँ वी वन हो गया, it will be equal to V two minus V one, that will be, तो ये सही है, ये सही है आपका, ठीक है, मतलब बी भी सही है। Electrostatic potential B comma zero comma zero is zero. हमने देखा था कि अगर जेड डायरेक्शन में पॉइंटेड है डाइपोल तो पूरे एक्स वाई प्लेन पे जो पोटेंशियल होता है वो जीरो होता है, और ये पॉइंट एक्स वाई प्लेन पे लाई कर रहा है, तो ठीक है, okay. If the charge kept at 0 0 B, it will exert a, a force of magnitude this on the dipole. 0 0 B पे हम लोग कोई चार्ज रखे हुए हैं तो डाइपोल पे इतना फोर्स लगाएगा, डाइपोल जितना फोर्स इस चार्ज पे लगाएगा, चार्ज भी उतना ही फोर्स डाइपोल पे लगाएगा। डाइपोल जितना फोर्स इस चार्ज पे लगाएगा यहाँ पे क्यू चार्ज पे, उतना ही, उतना ही फोर्स जो है चार्ज भी डाइपोल पे लगाएगा, एज पर न्यूटन थर्ड लॉ। तो डाइपोल इस चार्ज पे कितना फोर्स लगाएगा उसको निकालने के लिए क्या करेंगे आप, आप फील्ड निकाल लीजिए, आप फील्ड निकाल लो। फील्ड क्या होता है, ठीक है, तो ये फील्ड जो है डाइपोल के डायरेक्शन में है, मतलब हम लोग ऐसे लिखेंगे ना, डाइपोल की वजह से फील्ड क्या हो जाएगा, मतलब ये आर है तो फील्ड जेड एक्सिस पे क्या है, पोटेंशियल जेड एक्सिस पे क्या है, पोटेंशियल जेड एक्सिस पे आपका P upon four pi epsilon naught R square है। तो फील्ड क्या हो जाएगा, field will be, so that will be minus two P upon, ये फील्ड हो गया हमारा, ठीक है। फील्ड हो जाएगा तो आर का वैल्यू टू बी है, समझ रहे हैं। हाँ ये गड़बड़ है, ये टू पी, ये ठीक है, ये तो हमारा ठीक आ गया है, वी टू वी इस डायरेक्शन में ये है, या इन जनरल ही कर लो ना, इन जनरल ही कर लेते हैं, ठीक है, ऐसे मत निकालो, इसमें एरर होने का चांस है। इन जनरल हमारा फील्ड क्या होता है, E is going to be minus d V by d R E R and one by R, ठीक है। एक तो ऐसे कर सकते हो, और दूसरा मैंने आपको एक फार्मूला बताया था, याद करो कि इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्सप्रेशन क्या होता है, one upon four pi epsilon naught P dot R three R R minus, ये देखो पहला वाला में, ओ यहाँ देखो, यहाँ एक फार्मूला बताया था मैंने आपको, ये इसको यूज कर सकते हैं हम लोग, इसको हम लोग यूज कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, upon P by R five है आर क्यू, तो इस पॉइंट पे निकालना है, तो पी हमारा ये है, आर भी इसी डायरेक्शन में है, तो पी और आर के बीच एंगल क्या हो गया, जीरो हो गया, तो ये हो गया थ्री पी और आर के बीच एंगल जीरो, तो पी आर हो गया, आर भी सेम डायरेक्शन में है, आर वेक्टर और आर फाइव ऐसे लिखा जाएगा, माइनस पी का डायरेक्शन भी सेम है, सेम एज आर। तो R is what? R is basically B K cap and P is basically P K cap. तो this is going to be one upon four pi epsilon naught and this is three P by B cube and P by B cube k cap. So this is simply 2p by 4 pi epsilon naught b cube k cap. यहाँ भी हम लोग यही लाए थे ना शुरू में, जो यहाँ आया था यही आया था, आ, इतना इंटू क्यू हो जाएगा फोर्स, तो ये गलत है जी, ये आना चाहिए ट्वाइस यहाँ पे, तो डी वाला जो है ना वो एरर है, डी वाला गलत है, वैल्यू गलत है, ठीक है, ट्वाइस यहाँ आना चाहिए, ठीक है। तो ए बी सी सही है आपका, A B C is correct answer, A B C is correct answer, because जो फील्ड आ रहा है हमारा ना, ये आ रहा है, आ, इतना इंटू क्यू करोगे तो वो फोर्स आ जाएगा क्यू पे, तो जितना डाइपोल क्यू पे फोर्स लगाएगा वही फोर्स क्यू डाइपोल पे लगाएगा। तो शुरू में भी हम लोग ठीक ही कर रहे थे, ठीक है, हम लोग पोटेंशियल जेड एक्सिस पे हम लोग निकाल लिए थे P upon four pi epsilon naught R square, तो फील्ड हो जाएगा simply minus D V by D R, तो वैसे करके भी सही आ रहा था हम लोग का, ठीक है, ओके। एनीवे ठीक है, मतलब समझ लो ना, ये आया था minus D V by D R, तो ये भी आ रहा था हम लोग को वही चीज़ two P upon four pi epsilon naught R cube, और आर को बी के से इक्वेट कर देंगे तो बी पॉइंट पे, मतलब इस पॉइंट पे आ जाएगा, R, R equal to B है ना इस पॉइंट पे, और इंटू क्यू कर देंगे तो फोर्स आ जाएगा, तो ये भी ठीक ही था, ओके। बट ये फार्मूला है, ये फार्मूला से भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है। तो A B C is correct, D is incorrect. ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है, ये 2019 में आया है। A small spherical ball having charge Q and mass M is tied to a thin massless non-conducting string of length L. ठीक है। The other end is fixed to an infinitely extended thin non-conducting sheet with uniform charge density sigma. Under equilibrium, string makes an angle 45 degree with the sheet. Sigma is given by, अच्छा, जितना बड़ा क्वेश्चन है उससे छोटा आंसर है इसका। देखिए ये सीट है, इधर से देखो सीट को पहले, इधर से सीट को देखो तो सीट लाइन की तरह दिखेगा आपको, ठीक है। और यहाँ से जो है चार्ज क्यू ये है, तो चार्ज क्यू पे क्या क्या फोर्सेस लग रहे हैं बताओ? चार्ज क्यू पे क्या क्या फोर्स लग रहा है? तो टेंशन लग रहा है स्ट्रिंग के डायरेक्शन में, एक आपका एमजी लग रहा है, और सीट की वजह से जो इनफाइनाइट सीट, इनफाइनाइट सीट जो है कंडक्टिंग है, नॉन कंडक्टिंग है। नॉन कंडक्टिंग सीट का जो होता है वो ये होता है sigma by two epsilon naught, जो फील्ड होता है sigma by two epsilon naught होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो फील्ड है वो sigma by two epsilon naught है, और इंटू चार्ज कर दोगे तो फोर्स आ जाएगा, ठीक है। और ये एंगल कितना दे रखा है आपको, ये एंगल 45 है, तो ये भी 45 होगा। और charge is in equilibrium, charge जो है इक्विलिब्रियम में है, यानी हम कह सकते हैं अगर मान लो हम इसको x ले लें और इसको हम y ले लेते हैं, तो net force in x direction is what, sigma q by twice epsilon naught minus T cos 45 is 0, and net force in y direction is also 0, T cos 45, ये भी 45 होगा, या T sin 45 लिख दो, एक ही बात है, cos 45 sin 45 सेम ही रहता है, बट चलो कंफ्यूजन अवॉइड करो। Is what, this is equal to, uh, mg, ठीक है। क्या पूछ रहा है तुमसे, सिग्मा पूछ रहा है, तो T cos 45 and T sin 45 is same value, so I can say mg is equal to, ठीक है, so sigma is what, twice epsilon naught mg upon q, twice epsilon naught mg upon q, ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। T cos 45 is also T by root 2 and T sin 45 is also T by root 2. This is going to be equal to this. Okay, simple है, सी आंसर आ जाएगा इसका। अच्छा, ये एमएसक्यू में क्यों दिया है, ये तो एमसीक्यू होना चाहिए। ये देखो, out of the following statements choose the correct option for the perfect conductor. Conductor is equipotential surface, correct. Conductor is always equipotential surface. Conductor is always equipotential surface, ठीक है। Net charge if anything resides only, हाँ सर कंडक्टर के अंदर में स्टैटिक चार्ज डोंट रिसाइड है, ये नेट चार्ज को ना स्टैटिक चार्ज लिखना चाहिए, static charge do not reside inside conductor, ठीक है।
और नेट चार्ज भी लिखने का जरूरत नहीं है, मतलब स्टैटिक चार्ज लिखना चाहिए। Electric field cannot exist, electric field inside conductor is always zero, electric field inside conductor is always zero. और कंडक्टर के जस्ट बाहर इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा ही परपेंडिकुलर होता है, यस, कंडक्टर के बाहर इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा ही परपेंडिकुलर होता है, ये सारा ही सही है, A B C D all are correct. ये क्वेश्चन ठीक है। एम एस क्यू हो गया हम लोग का, अब हम लोग को नेट करना है, एम एस क्यू हो गया, हम लोग को न्यूमेरिकल, इसमें देखो, अ, जो आंसर्स होते हैं ये न्यूमेरिक फॉर्म में होता है, 2.0, 5.6 इस टाइप का आएगा, ठीक है। तो नेट वाले भी देख लेते हैं हम लोग। देखो क्या लिखा है, A shape of dielectric lamina is, uh, defined by two curves y equal to 0 and y equal to 1 minus x square. If the charge density is this, एक तरह से मैथमेटिकल फिजिक्स का क्वेश्चन है। लैमिना ड्रा कर दो, y equal to 1 minus x square, it is simply x square equals to this, ये आपका माइनस वन, ये वर्टेक्स हो जाएगा। पहले ये पैराबोला ड्रा कर लो, इस पैराबोला का जो ऑरिजिन होगा ये हो जाएगा। अब माइनस साइन है तो इसका कॉन्केविटी नीचे की तरफ होगा, ये पैराबोला हो गया, ठीक। अब y equal to zero x axis हो गया, तो हम लोग को इस, इस पे निकालना है ना चार्ज, ठीक है। तो चार्ज का वैल्यू क्या होता है, सिग्मा डी एस, और चूंकि ये एरिया एक्स वाई प्लेन में है तो डी एक्स को हम लोग लिख सकते हैं, डी एस को हम लोग लिख सकते हैं डी एक्स डी वाई, ठीक है। अब आपका फिफ्टीन वाई आपका ये आ गया D Y D X, fifteen Y sigma है ना। अब वाई का लिमिट क्या होगा, वाई के डायरेक्शन में एक एरो ड्रा करो, वाई के डायरेक्शन में एक एरो ड्रा कर लो, यहाँ इंटरसेक्ट कर रहा है, ये क्या हो जाएगा y इक्वल टू जीरो, और यहाँ इंटरसेक्ट कर रहा है जिस कर्व को उसको भी y as a function of x लिख दो, तो यहाँ क्या हो जाएगा y equals to one minus x square. तो y का लिमिट हो जाएगा जीरो से लेके वन माइनस एक्स स्क्वायर। ये सब इस आपको पता होना चाहिए लिमिट कैसे लिया जाता है, डबल इंटीग्रेशन हम लोग पढ़ेंगे डबल इंटीग्रेशन, उसमें ये चीज़ डिस्कस करेंगे। और y x का लिमिट क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x का इंटरसेक्शन पॉइंट क्या है, y इक्वल टू जीरो कहते हैं, ये माइनस वन है और ये वन कॉमा जीरो है, x is minus one two plus one, तो ये हो गया minus one two plus one, fifteen y square by two, y square by two में लिमिट पुट करेंगे तो ये आएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर का whole square by two minus zero. मतलब समझ लो शॉर्टकट मार रहे हैं थोड़ा हम ज़्यादा, कोई एक मिनट फिर से कर देते हैं। देखो ये हो जाएगा फिफ्टीन, लिमिट हो जाएगा y square by two, आई हो जाएगा जीरो से लेके one minus x square d x, ठीक है। तो ये हो जाएगा फिफ्टीन बाई टू, वाई का लिमिट पुट कर दो, वाई का लिमिट पुट करोगे, आइए इवन फंक्शन है तो ये कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, आपको पता है ना, जीरो टू माइनस ए से plus a f x d x equals to twice of zero to a f x d x if f x is even, वही यूज कर रहे हैं, ठीक है। अब इसको हम लोग माइनस क्यों आ गया जी, माइनस तो कहीं नहीं है, अच्छा नहीं माइनस नहीं आना चाहिए, माइनस कहीं से आ रहा था क्या, नहीं, ठीक है प्लस ही है। अच्छा ये कितना आ जाएगा फिफ्टीन, और इसका इंटीग्रल कर लो, zero to one x four minus two x square plus one d x. So this is going to be, इसको इंटीग्रल करेंगे तो x five by five minus two x cube by three minus x zero to one, ये हो जाएगा आपका। बहुत इजी क्वेश्चन सर है, बहुत इंटरेस्टिंग नहीं लग रहा है हमको। तो one by five minus two by three minus one, अब इसको आप पंद्रह से गुना करेंगे तो ये पंद्रह और तीन पचे पंद्रह, पाँच दूनी दस, पंद्रह, सॉरी तीन है, तीन है, तो ठीक है ये आ जाएगा, ठीक है। इसका वैल्यू हो जाएगा पंद्रह से पच्चीस, मतलब माइनस बाईस हो जाएगा, प्लस सॉरी प्लस।
ये पंद्रह तीन अठारह, आठ हो जाएगा, आठ हो जाएगा। देख लेना भाई, calculation mistake can be there, so मतलब ये, ये प्लस वन है, ठीक है, प्लस आठ होगा भाई, माइनस नहीं आना चाहिए क्योंकि माइनस चार्ज डेंसिटी चूंकि पॉजिटिव है, चार्ज डेंसिटी चूंकि पॉजिटिव है तो प्लस में ही आंसर आएगा, ठीक है। तो ये आ गया आपका, कितना आ गया था, पंद्रह तीन अठारह, आठ कूलम, ठीक है, ये आठ कूलम आंसर आ जाएगा, ठीक है। इजी क्वेश्चन था, ये कर लेते हैं। क्या लिख रखा है, 2021 में आया था क्वेश्चन ये। A particle with positive charge 10 to the power minus 3 coulomb and mass 0.2 kg is thrown upward from the ground at an angle of 45 degree with the horizontal with a speed of 5 meter per second. Projectile moves through a horizontal, uh, field of 10 volt per meter, मतलब horizontal direction में field है। ये प्रोजेक्टाइल थ्रो कर दिया हमने, वेलोसिटी दे रखा है आपको 5 मीटर पर सेकेंड, बट इस डायरेक्शन में फील्ड है, E is 10, ठीक है, यानी जैसे प्रोजेक्टाइल में यूजुअली वाई डायरेक्शन में एक्सेलरेशन होता है, यहाँ एक्स डायरेक्शन में भी है, ठीक है, which is same as the direction of horizontal component in velocity. The acceleration due to gravity is 10. The range is, range निकालने बोल रहा है। रेंज क्या होता है? Range is the horizontal distance traveled by the projectile during the time of flight. Range is the horizontal distance traveled by the, uh, projectile, uh, during the time of flight. Time of flight change नहीं करेगा कि y direction में तो प्रोजेक्टाइल वही है, g acceleration नीचे के डायरेक्शन में है, तो y direction वाला कोई चेंजेस नहीं होगा, x direction में जरूर बदलाव होगा। टाइम ऑफ फ्लाइट जो आएगा, प्रोजेक्टाइल आप पढ़े होंगे, टाइम ऑफ फ्लाइट कितना होता है, two v sine theta by g. V naught sine theta by g time होता है जब सबसे हाईएस्ट पोजीशन पर होता है, और उतना ही उसको नीचे आने में लगता है, two v naught sine theta by g होता है। वेलोसिटी दे रखा है आपको कितना, 5, थीटा कितना है जी, 45 डिग्री, ये 10, यानी one by root two second, ठीक है, ये टाइम ऑफ फ्लाइट हो गया। अब हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस में देखो एक एक्सेलरेशन है, वो एक्सेलरेशन कितना है, वो क्यू ई बाई एम के बराबर है, वो क्यू ई बाई एम के बराबर है। क्यू आपका टेन टू पावर माइनस थ्री है, इलेक्ट्रिक फील्ड 10 है और मास जो है वो 0.2 है, ठीक है। जो एक्सेलरेशन होगा, the acceleration will be वन बाई ट्वेंटी। तो जो रेंज आएगा आपका, range will be V naught cos theta t, जहाँ पे टी को टाइम ऑफ फ्लाइट पुट कर देंगे हम लोग, ठीक है, प्लस, ठीक है, और टी के जगह पे हम लोग टाइम ऑफ फ्लाइट पुट कर देंगे, ये हो जाएगा पाँच बटा रूट टू, और टाइम ऑफ फ्लाइट क्या है one by root two, A x क्या है वन बाई ट्वेंटी और टी स्क्वायर वन बाई टू हो जाएगा। ये हो जाएगा पाँच बटा दो प्लस वन अपॉन एट्टी। निकाल लेना वैल्यू यार, आ जाएगा, है ना, दो सौ एक बटा अस्सी, आठ दूनी सोलह, और मतलब पॉइंट यहाँ हट जाएगा, पॉइंट पुट करो तो हट जाएगा, आठ दूनी सोलह, चार आठ पच्चीस चालीस, ऐसे कुछ आएगा रेंज, ठीक है। बाकी you check the calculation, there can be calculation errors, you can check it. Conceptually it is very sound, कोई दिक्कत नहीं है, कॉन्सेप्चुअल एरर नहीं रहेगा, है ना, ठीक है। तो this is your electric field and potential. Electric field and potential के ये क्वेश्चन आए थे अभी तक 2005 से लेके। नेक्स्ट चैप्टर जो होगा हम लोग का, that will be Gauss law of electrostatics, that will be Gauss law of electrostatics, ठीक है। तो वो करेंगे हम लोग next chapter. Okay, so I will stop over here. Thank you very much, and if you are liking these videos, you can, uh, subscribe to my channel, YouTube channel Trajectory Education, and you can also download the app, ठीक है। अब बाकी लोगों को भी बता सकते हैं, they can get benefited, ठीक है, from the videos. Okay, thank you very much.